9 अप्रैल को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का बालाघाट आगमन होने जा रहा है। यह दूसरी बार है कि नरेंद्र मोदी बालाघाट के शासकीय उत्कृष्ट विद्यालय मैदान में ही चुनावी सभा को संबोधित करेंगे। प्रधानमंत्री के आगमन को लेकर प्रदेश सहित जिले स्तर पर तैयारियां प्रारंभ हो गई हैं। राष्ट्रीय सुरक्षा एजेंसियों सहित बड़ी संख्या में सुरक्षा जवान बालाघाट पहुंच चुके हैं, जबकि भारतीय वायुसेना के द्वारा भी आसमान से जिले की हर स्थिति पर नजर रखी जा रही है।
लोकसभा चुनाव के प्रथम चरण में बालाघाट सिवनी संसदीय क्षेत्र के चुनाव प्रचार में आगामी 9 अप्रैल को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बालाघाट आ रहे हैं। इस दौरान पीएम मोदी उत्कृष्ट विद्यालय मैदान में भाजपा प्रत्याशी भारती पारधी के समर्थन में जनसभा को संबोधित करेंगे, जिसके लिए शासकीय उत्कृष्ट विद्यालय मैदान में मंच तैयार होने लगा है। बता दें कि इसके पूर्व 28 मार्च 2014 को नरेंद्र मोदी का बालाघाट आगमन हुआ था, जहां उन्होंने बालाघाट और मंडला संसदीय क्षेत्र की जनता को बालाघाट से संबोधित किया था। लगभग 10 साल के अंतराल के बाद पुनः प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आगमन होने जा रहा है, जिसको लेकर बालाघाट में खासी तैयारियां प्रारंभ है। सूत्रों के मुताबिक पीएम के आगमन से पहले ही सुरक्षा को लेकर एसपीजी और एयरफोर्स के जवान बालाघाट पहुंच गए हैं। इस दौरान वे सुरक्षा को लेकर अपनी तैयारी भी शुरू कर दी है। रविवार को एयरफोर्स का हेलीकॉप्टर भी बालाघाट शहर में राउंड लगाता नजर आया। बताया जाता है कि अगले एक दिन में प्रधानमंत्री की सुरक्षा का पूरा अमला बालाघाट पहुंचेगा। बालाघाट में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जनसभा के मद्देनजर सुरक्षा के इंतजाम आसमान से लेकर जमीन तक किए जाएंगे। चूंकि जिला नक्सल प्रभावित होने और हाल ही में बालाघाट पुलिस द्वारा दो नक्सलियों को मार गिराने की घटना के बाद वीवीआईपी के दौरे को लेकर न केवल प्रधानमंत्री का सुरक्षा अमला बल्कि बालाघाट पुलिस भी गंभीर दिखाई दे रही है। सूत्रों की माने तो बड़ी संख्या में सुरक्षा को लेकर पुलिस फोर्स को तैनात किया जाएगा। वहीं मंचीय सुरक्षा को लेकर लगातार अधिकारियों का दल मैदान का निरीक्षण कर रहा है। सात अप्रैल को बालाघाट पुलिस महानिरीक्षक संजय कुमार, अन्य प्रशासनिक अधिकारियों ने कार्यक्रम स्थल का जायजा लेते हुए आवश्यक दिशा निर्देश दिए, जबकि मैदान के आसपास से अतिक्रमण को हटाने की कार्रवाई नगर पालिका द्वारा रविवार के प्रात से की जा रही है, जिसमें कई दुकानों को यहां से हटाया जा रहा है। INBCN news के लिए बालाघाट से आशीष भगत की रिपोर्ट।